फिल्मों में पहनने वाले कपड़ों का क्या होता है फिल्मों के बाद आईए जानते हैं आपने फिल्मों के दौरान देखा होगा कि फिल्मों में उसे होने वाले जो कपड़े होते हैं बड़े ही स्टाइलिश और महंगे होते हैं और इन कपड़ों को दूसी फिल्मों में भी नहीं उसे इस्तिमाल भी नहीं किया जाता तो आप अक्सर एही सोचते भी होंगे कि ये कपड़े आखिर जाते कहा हैं तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे एश्वर्या ने पहना था 125 अलग कपड़े फिल्म एक्शन रीपले जिसमें अक्षे कुमार और एश्वर्या राय लीड रोल में थी आपको बता दे कि एश्वर्या राय ने सिर्फ इस फिल्म में ही पूरे 125 कस्टम्स बदले थे दीपिका पदकोंड ने पहने थे 135 नए कॉस्टियूम इस साल 25 जनुवरी को रिलीज हुई फिल्म पदमावती जिसमें दीपिका पदकोंड ने पूरे एक 30 ड्रेस बदले थे और सब ही ब्रांड नए थे लेकिन इन कपड़ों का बाद में क्या होता है अब जानते हैं यह होता है उन कपड़ों के साथ जब फिल्मों में सारे कपड़ों का उप्योग हो जाता है तो इसे एक बॉक्स में डाल कर फिल्म किटी में इस बॉक्स पर फिल्म का नाम लिखकर फिर इसे प्रड़क्शन हाउस में रख दिया जाता है जब भी कभी किसी दूसी फिल्मों में ऐसे ड्रेसेस की जरूरत पड़ती है तो इन कपड़ों को दुबारा से उसे करते हुए साइड एक ट्रेस को पहनने को दिया जाता है